सो व्हाट डू, हमें क्या करना होगा? हमें यहाँ पर जो NCERT की बुक्स होती हैं वो हमारे बेसिक फंडामेंटल के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं, बहुत ज्यादा। NCERT की बुक्स हमें बहुत ही आसान भाषा में बताती हैं, एक बातचीत करने के तरीके से बताती हैं कॉन्सेप्ट को कैसे बाहर निकाला जाए। वो कॉन्सेप्ट हमारे लिए कितने महत्वपूर्ण है, याद रखिएगा। एनालिसिस और सिंथेसिस दोनों बड़े इंपॉर्टेंट है। फॉर एग्जांपल, फिर इसी बोतल से समझाता हूँ। एक बार मुझे ये पानी प्राप्त हो गया, ठीक है, मैंने एक ग्लास में पानी को डाल लिया। जब मुझे ये पता चल गया कि बोतल से पानी बाहर कैसे निकलेगा, तो मुझे उसको किसी पात्र में उड़ेलना भी आ गया। मैंने इस पात्र में उसको उड़ेल लिया, पानी मेरे पास आ गया। अब इस पानी से मैं नमक डालकर नमकीन भी बना सकता हूं, इसको चीनी डालकर इसको मीठा भी बना सकता हूं, नींबू डालकर इसको शरबत भी बना सकता हूं, शिकंजी भी बना सकता हूं। मैं इस पानी से ढेर सारी चीजें कर सकता हूं, राइट। पीने के साथ साथ मैं इससे शिकंजी बना सकता हूं, शरबत बना सकता हूं, मुझे जो भी जरूरत है मैं उसको बना सकता हूं। इसका मतलब क्या हुआ, जब मेरे पास मेरे कॉन्सेप्ट आ जाते हैं तो मैं आंसर राइटिंग में किसी भी तरह की interdisciplinary answer writing, direct answer writing, negative answer writing, positive answer writing, अपने तर्क देते हुए, विश्लेषण करते हुए, तथ्यों को परखते हुए, उदाहरण देते हुए, वर्णन करते हुए, उसकी आलोचना करते हुए, समालोचना करते हुए मैं किसी भी प्रकार का उत्तर लिख सकता हूं, क्योंकि मेरे पास अब सिंथेसिस की अथॉरिटी आ चुकी है। मेरे पास अथॉरिटी आ चुकी है संश्लेषण की, यानी मुझे पता है कि इस जल का प्रयोग कैसे कैसे करना है। लेकिन परस्यूट क्या था, इंपॉर्टेंट प्रोसेस क्या था? प्रोसेस था कि मुझे कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए कि इस बोतल से पानी निकलता कैसे है। सिर्फ बोतल और पानी का होना जरूरी नहीं है, मुझे उस प्रक्रिया, उस कॉन्सेप्ट के बारे में पता होना चाहिए, हाउ टू गेट इस वाटर को कैसे इस बोतल से प्राप्त करना है और प्राप्त करने के बाद उसका कैसे उपयोग करना है, किस किस तरह से उपयोग करना है। इस पूरी प्रक्रिया को मैं कहता हूं आईएएस बनने की प्रक्रिया। ये रहा तुम्हारे सामने सिविल सर्विसेज क्रैक करने की प्रक्रिया, ये रही तुम्हारे सामने। The thing is we generally focus on the physical things. Problem ये है कि हम बॉटल पे फोकस करते हैं, हम पानी पे फोकस करते हैं, हम ग्लास पे फोकस करते हैं, हम प्रोसेस पर फोकस नहीं करते। यूपीएससी क्या है? यूपीएससी अगर कुछ है, आईएएस की तैयारी कुछ है, तो प्रक्रियाओं को जानने की प्रक्रिया, वो प्रक्रियाओं को समझने की जो है वो अवधि है, वो यात्रा है कि कैसे प्रक्रियाएँ होती हैं, इस राष्ट्र में क्या-क्या चीज होता है। समस्या भी किसी प्रक्रिया से जन्म लेती है, समाधान भी किसी प्रक्रिया से जन्म लेता है। तुम चाहते हो कि भारत से गरीबी हट जाए, अभी रिजल्ट आया कि 48% कुपोषण बढ़ गया, 42 से 48% कुपोषण हो चुका है। तुम चाहते हो कि भारत के बच्चों में कुपोषण खत्म हो, मालन्यूट्रिशन खत्म हो, तुम चाहते हो, लेकिन तुम्हें इस चाहत को वास्तविकता में बदलने के लिए प्रक्रिया से होकर गुजरना पड़ेगा। तुम्हें एक प्रक्रिया बनानी होगी, तुम्हें प्रक्रिया में बजट लाना होगा कि इतने बच्चों का पेट भरने के लिए उनको जो है वो सही पोषण देने के लिए कितना पैसा चाहिए। तुम्हें एक तंत्र बनाना होगा, लोगों को अपॉइंट करना होगा, उसकी निगरानी करनी होगी, सही बच्चों को सही चीज पहुँचे, इसके लिए तुम्हें एक पूरा व्यापक तंत्र बनाना होगा, प्रोसेस स्टैब्लिश करना होगा। और जब ये तंत्र लंबे समय तक काम करेगा, तुम्हारे वहाँ से हटने के बाद तुम्हारा जूनियर भी आकर वही उसी उद्देश्य के साथ काम करे, तब कई सालों बाद एक रिपोर्ट आएगी, उसमें कहा जाएगा कि फलाना प्रयास से भारत में कुपोषण में कमी आई है। यह है वो प्रक्रिया जिसका तुम हिस्सा बनने जा रहे हो। सो यूपीएससी की प्रिपरेशन क्या है? प्रक्रियाओं को जानना, समझना और उन्हें लागू करना है। समझ में आया? अगर कोई तुमसे पूछे यूपीएससी का प्रोसेस क्या, यही है। लेकिन हम पूरे टाइम क्या करते हैं, मैसेज आता है, सर एनसीईआरटी पुरानी वाले या पढ़ी नई वाली पढ़ें, सर ये विपिन चंद्रा पढ़े या शेखर बंदोपाध्याय पढ़े, सर हिस्ट्री में कितनी किताबें पढ़नी होगी, सर ज्योग्राफी में कितनी पढ़नी होगी, सर एनसीईआरटी से हो जाएगा क्या, वो वाली भी पढ़नी पड़ेगी क्या, सर एनसीईआरटी पढ़नी जरूरी है क्या, लक्ष्मीकांत से केवल काम नहीं हो सकता। पूरे टाइम आप जानते हो क्या कर रहे हो, तुम यही पूछ रहे हो सर बोतल कितना है, पानी कितना है, ग्लास कहाँ है, लेकिन तुम्हें नहीं पता। तुम्हारे सामने लक्ष्मीकांत भी रखी है एक्चुअली में, तुम्हारे पास एनसीईआरटी भी है, तुम्हारे यहाँ द हिंदू भी आता है, तुम्हारे यहाँ दैनिक जागरण भी आता है, मेरे बच्चे सब कुछ तुम्हारे पास अवेलेबल है। और तुम फोटो कॉपी दुकानों पर खड़े होके फोटो कॉपियाँ भी खरीदते हो, सब कुछ तुम करते हो, लेकिन तुम्हें यह नहीं पता कि वो जो किताबें तुमने खरीदी हैं, वो फोटो कॉपी तुमने खरीदी है, वो जो तुमने तमाम नोट्स खरीदे हैं, उनको यूज कैसे करना है। You just collect them, but you don't know the process how to use these fact, the books and these notes. तुम्हें पता ही नहीं है कि क्या करना है। और जिस दिन तुम्हें यह पता हो जाएगा, उसी दिन तुम्हारी जो है वो तैयारी शुरू होती है। तब उसके बाद तुम्हारी सिंथेसिस और एनालिसिस का प्रोसेस शुरू होता है। अब समझे कितनी बड़ी हमसे गड़बड़ होती है और हमें ये चीजें नहीं बताई जाती हैं। तो चलिए आज हम इस स्वाध्याय श्रृंखला में, सेल्फ स्टडी श्रृंखला में, आज हम सबसे पहले ज्योग्राफी की एनसीईआरटी की बात करेंगे। ज्योग्राफी क्यों? ज्योग्राफी बेसिकली फंडामेंटल सब्जेक्ट है जो बेसिकली इकोनॉमिक्स, कल्चर, इन दोनों के साथ अपना लिंक स्थापित करता है, और पॉलिटिक्स। ज्योग्राफी एनसीईआरटी की ज्योग्राफी जो होती है, जनरली हम हिस्ट्री के साथ पढ़ना शुरू करते हैं, कहानियों से पढ़ना शुरू करते हैं, लेकिन जो ज्योग्राफी का कॉन्सेप्ट होता है वो हमारे कल्चर को भी डिफाइन करता है, वो हमारी पॉलिटिक्स को, जियो पॉलिटिक्स को भी डिफाइन करता है, साथ ही साथ वो हमारी इकोनॉमिक्स का बेस होता है। तो यानी ज्योग्राफी एक ऐसा सब्जेक्ट है जो अदर सब्जेक्ट का बेस डेवलप करता है। इसीलिए जब आप एनसीईआरटी।